सावधान सावधान, यदि आप घर या कोठी बनवा रहे हैं तो ठेकेदार से के भरोसे में ना रहें। समय समय पर खुद मटेरियल की गुणवत्ता की जांच पहचान करें और कमी पाए जाने पर ठेकेदार से कार्य न करवाएं। आप भारत देश के अच्छे नागरिक बने और जागरूक इंसान बने। नमस्कार, मैं हूं लालचंद सोनी। aajsubahtimes में आप सभी का स्वागत है। जागो ग्राहक जागो। आप सभी से अपील है कि आप कुछ भी खरीदारी कर रहे हैं तो बड़े चौकन्ने के साथ आप खरीदारी कीजिए, कहीं ऐसा नहीं कि डेट एक्सपायरी हो। और हम सब कुछ भी एक सुई भी खरीदते हैं तो या हवाई जहाज़ से चलते हैं या रेलगाड़ी से चलते हैं, बसों से चलते हैं, तो हम सब कस्टमर हुए ना भाई। और हम सबको सचेत रहने और जागरूक रहने की ज़रूरत है, क्योंकि आए दिन देखा जाता है डेट एक्सपायरी के सामान बहुत सारे मिल जाते हैं दुकानों पर। और इसे देखते हुए आप सभी लोग जागरूक होइए और एक्सपायरी दवा हुआ, एक्सपायरी कोई भी प्रोडक्ट हुआ आप परचेज कर रहे हैं तो आप जो है बिल्कुल भी उसे देखें और भली भांति से जानें और आप उसे ना खरीदें। और आप परचेज कर रहे हैं तो सबसे पहले आपको बता दूं कि यदि आप मोबाइल से या कंप्यूटर से online शॉपिंग कर रहे हैं कोई भी सामान, उसे भी भली भांति आप देखें। और आपसे बता दूं कि बहुत सारे ऐसे भी 420 सी काम हो रहे हैं online पर भी, कि बहुत से लोग होते हैं मोबाइल मंगाते हैं लेकिन जो डिब्बे में आता है बच्चों का खिलौना आ जाता है। क्या मतलब है? ऐसे लगता है कि इसमें बहुत सारे लोग जो है फर्जी ऐप है और वह इस तरह के online बुकिंग कर कर और फर्जी ऐप और सस्ते की वजह से फंस जाते हैं और वह अपना डाटा दे देते हैं। तो इसलिए आपसे विनती है कि आप फर्जी ऐप से बचें और जो भी सच्चे और अच्छे ऐप होते हैं वो भी सवालिया और सच्चाई से जो है अब जो है भाग नहीं सकते हैं और वह भी जो है कहीं ना कहीं कमी भी देखी जा सकती है। तो आप गलत ऐप से आप online शॉपिंग ना करें, क्योंकि बहुत सारे ऐसे ऐप हैं जो धमकियां भी आती हैं फ़ोन पर भी कि आप का जो है जो आपने परचेजिंग किया है उसका पैसा नहीं देंगे। बहुत सारी ऐसी साइबर क्राइम हो रहे हैं जिससे आप सभी को दूर रहने की ज़रूरत है। हाँ, आपको ये भी बता दूं कि मोबाइल पर यदि किसी तरह का एसएमएस या ईमेल आता है तो प्रलोभन वाला सामान के बारे में देता है या जीतने के बारे में देता है। बहुत सारे ऐसे होते हैं, लड़कियां मीठी मीठी बातें करते हैं और कहते हैं आपका सोना निकला है, आप बीस हज़ार, तीस हज़ार, एक लाख रुपए दे दीजिए, आपको बहुत सारा सोना मिल जाएगा, आप जीत चुके हैं। तो बिल्कुल भी प्रलोभन में ना आए। और इस तरह के जो है बहुत सारे जो साइबर क्राइम हो रहे हैं, शिकायतें भी आते रहते हैं। तो आपसे कहना चाहता हूँ कि आप बिल्कुल भी प्रलोभन में न फंसें और किसी भी तरह के जो है आप शॉपिंग कर रहे हैं तो बहुत सतर्क से करें और जो आपका सच्चा ऐप है उसी से आप online शॉपिंग करें। अदरवाइज फर्जी, अदरवाइज वैसे ऐप से बिल्कुल भी आप जो है शॉपिंग ना करें। सस्ते की वजह से फर्जी ऐप जो है दिखाती हैं, जो मोबाइल होता है तीस हज़ार का, बीस हज़ार का, दस हज़ार का, वो फर्जी ऐप सीधे दिखाती हैं चार हज़ार, पाँच हज़ार, तीन हज़ार का। तो आप उसमें न फंसें और आप कस्टमर हैं तो आप कस्टमर की तरह जागरूक रहें। जागो इंडिया जागो के मिशन पर आप हमेशा जागरूकता एक दूसरे एक दूसरे से करें। जिस तरह से खबरें देखने को मिलता है कि अभी जल्दी ही आप देख सकते हैं नवभारत टाइम्स में आप देख सकते हैं कि उसमें छपा हुआ है अस्सी हज़ार का मोबाइल जो है शॉपिंग किया, लेकिन क्या निकला, खिलौना। तो आपको बता दूं कि इस तरह से अस्सी हज़ार भी गए और आपका जो है खिलौना मिला हाथ में, तो इसका क्या मतलब है। और आधे घंटे बाद लिखा हुआ है नवभारत टाइम्स में कि जो है आधे घंटे बाद फिर उसके मोबाइल पर धमकी आता है। तो आपको बता दूं कि आज की ही डेट चौदह जनवरी 2021 में ही नवभारत टाइम्स में छपा है। आप देख सकते हैं कि इस तरह से फर्जीवाड़े से आप बचिए और सच्चे ऐप पर भी सवालियां अब खड़ी कर रही है कि कौन सा सच्चा है, कौन सा अच्छा है, कौन सा फर्जी ऐप चल रहा है। देश में सभी नवयुवा साथियों से अपील है कि आप मोबाइल या कंप्यूटर चला रहे हैं तो किसी भी तरह के online शॉपिंग करने से पहले जांच पड़ताल कर लें और सच्चे अच्छे ऐप पर ही आप शॉपिंग करें, क्योंकि अब शॉपिंग का ज़माना online हो गया है। लोग कुछ भी मंगाना चाहते हैं, पिज़्ज़ा, चाउमीन, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो online अब ख़रीदारी करते हैं और उसी में साइबर क्राइम भी करने वाले करते हैं। तो साइबर क्राइम से आप रहिए दूर, सतर्क रहिए। सतर्कता बरतना बहुत ज़रूरी है। फर्जी online शॉपिंग ना करें। यदि हो सके तो आप दुकान या मार्केट से ही आप सामान खरीदें। मोबाइल चलाते वाले उपभोक्ताओं से अपील है कि आपके पास किसी भी तरह के एसएमएस या ईमेल आए तो प्रलोभन दे एसएमएस आप उसे ना देखें, नज़र अंदाज करें और किसी भी अनजान एसएमएस पर आप विश्वास ना करें। आए दिन आप एसएमएस आते हैं, किसी लड़की का फ़ोन आता है कि आप सोना जीत गए हैं, आप इतने रुपए जीत गए हैं, आप बीस हज़ार रुपये दीजिए, आपका जो है सोना मिल जाएगा, आपको इतने रुपए जीत जाएंगे। तो इस सब में ना फंसें और सब कुछ।
आप जिस तरह से देखा जा रहा है फर्जीवाड़ा होता है, आप इस तरह के प्रलोभन में ना पड़ें। आप जैसे कमा रहे हैं, जैसे अपना बिजनेस चला रहे हैं, उसी तरह से चलाएं। किसी तरह की आप फर्जीवाड़ा में ना फंसें, प्रलोभन में ना आएं और आप सावधान रहें और भारत के जागरूक ग्राहक बने। जागो इंडिया जागो। और आपसे फिर किसी मुद्दे के साथ मिलेंगे। आप अपना ख्याल, परिवार और देश का ख्याल रखें। आज जो है मकर संक्रांति है, सभी देशवासियों को हार्दिक शुभकामनाओं के साथ हैप्पी हैप्पी मकर संक्रांति पहुँचे। आप अच्छे रहें, फिर आपसे मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।
नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक करें और आइकॉन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाले वीडियो को आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। धन्यवाद।